अब बुद्रिश देखने नहीं मिलता है और देखिए दोनों का जहर अभी हम लोग ब्लासपूर से 25 किलिमेटर दूर मोज गाउं जाना माना गाउ है आप लोगों ने हमारे चानल बहुत सुना आए यहां हम लोगों ने जस्ट अभी हाफ एनार पहले ही एक रेस्क्यू किया है और जस्ट उसके थोड़े दूर थोड़े दर बाद हम लोगों कॉल आए इसी घर से इसी गाउं से कि यहां पर प्लॉट में एक दो साफ है चली देखते कि क्या दो साफ है और वहां का महौल कैसे है क्योंकि अभी लगातार लोग खेट पर काम कर रहे है धान बुआई का किसान लोग है कि यहां पर देखिए यहां पर जो नजारा है वह आम तो पर देखने को नहीं मिलता है और दोस्तों यहां पर किसानों का यह कहना है कि यहां पर धारीदार करेत है उसने को पकड़ के रखा हुआ था शायद इंसानों की छेड़खानी की वज़े से उसने उस साप छोड दिये तो चलें मैं आप लोगों को नजारा दिखाती है देखे यहां पर एक बेंडड़ करे थे और दूसरा साप यहां पर देखे एक कोब्रा भी खे यहां पर कोब्रा भी है जिसixoanki सानों ने और जस इसके बाजू में देखे, बैंडट करे थे, यह देखे, एक ही जगह दोनों साप का मिलना, और इस सिर्फ सिकार करने आया था, मुझे भी बस्ते में काम करें, दोनों साप अभी इस समय गुस्से में होंगे, दोस्तों की दोनों का फेस हिक दूसरे के सामने है, और बैंडट करें ते कैसा साप है कि वो किसी भी जहरेले साप को खाने से पहले संकोच नहीं करता है, यही उसका सिकार है वही उसका मुख्याहार भी है, सायद इस जगे में साइस को देखके लग रहा है कि कोब्रा इसको खा जाता, सही बहते है, कि बिक साइस का कोब्रा है, हो सकता है, यह इसको खा ले, देख परने क्यों अजाया नहीं है, खर पाहित भाग ही हो, जरूर इन में लड़ाई हुआ है, खाने के लिए एक दूसे को यहां पर खून है, दोस्तों देखिए, इसके बॉड़ी में यहां पर पकड़ा-पकड़िकी होंगे, तो खून आ रहा है, घाओ है, जहा है, बड़ा हैं क्या जह मको इसता है, एल में यह ही पेके लाव वर है, एल में भींट राराव है, एल में ले, एल में है, खर न यहाँ है, तूस्तों है, जल आ अवट आव़ार जूथ है अदिए यह आटाना देखें तुँ वो हमला करेगा वह आफ्रे अब आ हरे अजब भाबा लॉट देखे तु पीसे चल दे थोड़कर अब पीसे चल जा जिए मुर्क पीसे चल जाओ पर शीड़ा जिसक नबराएव का देखें विजली का तार था और जो सौट हुआ है उसमें आर्थी का ध्यान चुका है और कोबरा उसके पेट में हमला किया इसे तरह से हमारा साथ हमेंसा खत्रा बना रहता है और हम अपनी जान जोखिम में डाल के लोगों की बचाने कोशिस करते हैं देख के तुम ध्यान दो और दोस्तों शायद इंसानी डिस्ट्रबेंस की वजए से यह सांप ने दूसरों को शिकार करना बंद कर दिया वरना लडाई हो रही थी इन दिनों के बीच में कर दोस्तों किस तरह से बाइट करें खाते हैं एक दूसरे को यहीं इंसान की डिस्ट्रब के पहले भी यही चीज़ हो रहा था हुआ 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 है तो दोनों का साथ देखने नहीं मिलता है और देखिए दोनों का जहर उतना ही खतर नाक है अब देखतें किसको क्या सब्सक्राइब हम लोग तो छोड़ाना है यह पहले भी काटा काटी किये हैं और यह इसके पुरा मूं को पकड़के रखा हुआ हुआ है क्या चुरू तर देखि द्सक्राइब है धुरू तर देखिए हुआ है और सबसात थे किया रहा हुआ है जर देखिए है तो हम लोग सारे किसानों से अंडूर्ट करेंगे कि अगर वो लोग रात को खास कर एकर रात ऊखेत में आते हैं तो जूता पहन के आए टॉर्च लेका रहा है और एक लाठी जरूर लेकर आए साथ में थानों सरकारी होस्पिटल जाए वहां पे स्नैक होने के बाद का ईलाज दोस्तों इस सांप के बारे मैं लोगों से अपील करना चाहूंगा प्लीज इस सांप को हलके में ना ले यह करेथ है बहुत ही बड़े जाथ बड़े साइस के करेथ है और बहुत ही जहरीला घातक सांप है अब जाथ जी मेरा नाम धनीराम सिंगराल है मैं जोरापारा से हूँ मुझे दो पार रसल वाइपर ने काड़ चुका है मैं सिम से गया सरकारी हस्पिटल वहाarents मुझे एंटी मेलम दिया भाईया कमल भाईया के चैनल को देखकर मुझे सीख मिला कि जाड़पुक के चक्कर में ना रहे तो मैं सिधा स्थीम से गया और मेरा जान बज़ गया इसी भी हम छोड़ रहे हैं करेत का जहर जो है कोब्रा से 6-8 गुना ज्यादा केज और घातक होता है और उसी का आज एक्जामपल हुआ कि नाज साब को जब करेत ने काटा और कोब्रा ने जब करेत को काटा तो कोब्रा की मृत्यू हो गई तो यही नेचर हम तो इसको बचा नी पाए तो प्लीज इस साब को हलके मत लीजिए अगर आता है तो इसको जने दीजिए